सलमान खान को ईमेल के ज़रिए आई है थ्रेट। मैं आपको बता दूं कि कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू जो कि Lawrence Bishnoi का, जिसके अंदर उन्होंने सलमान खान को भी चुनौती दी थी, थ्रेट दी थी, उसी के साथ चलते आज एक ईमेल आती है और वो ईमेल जो है सलमान खान के मैनेजर को आती है सलमान खान के लिए, जिसके बाद आज मुंबई पुलिस ने और सिक्योरिटी जो है सलमान खान के घर के बाहर लगा दी है।
आम आदमी सोता हुआ शेर है, उंगली मत कर, जाग गया तो।
हम तुम में इतने छेद करेंगे कि कंफ्यूज हो जाओगे कि सांस कहां से ले और पादे कहां से।
सलमान खान को ईमेल के ज़रिए आई है थ्रेट। मैं आपको बता दूं कि कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू जो कि Lawrence Bishnoi का, जिसके अंदर उन्होंने सलमान खान को भी चुनौती दी थी, थ्रेट दी थी, उसी के साथ चलते आज एक ईमेल आती है और वो ईमेल जो है सलमान खान के मैनेजर को आती है सलमान खान के लिए, जिसके बाद आज मुंबई पुलिस ने और सिक्योरिटी जो है सलमान खान के घर के बाहर लगा दी है। प्रणाम सभी को, राम राम। जो आज सलमान खान के मैनेजर को ईमेल आया उसमें लिखा क्या हुआ था हम आपको बता दें। उस ईमेल में हिंदी में लिखा हुआ था, गोल्डी भाई को बात करनी है तेरे बॉस से, और साथ ही में लिखा है Lawrence Bishnoi का इंटरव्यू देख ही लिया होगा, उसने शायद नहीं देखा तो बोल दियो देख ले, मैटर क्लोज करना है तो बात करवा दियो, फेस टू फेस करवा दो वो बता दियो, मैटर क्लोज करना है तो बात करवा दियो, फेस टू फेस करना हो तो भी बता दियो, अभी टाइम रहते इन्फॉर्म कर दिया है, अगली बार झटका ही देने को मिलेगा। ये ईमेल के ज़रिए एक थ्रेट दी है सलमान खान को और ये ईमेल आज सुबह सलमान खान के मैनेजर को आता है और उसके अंदर ये कहा जाता है कि Lawrence Bishnoi का जो इंटरव्यू हुआ, जिसके अंदर उन्होंने बड़ी सारी बातों के बारे में जिक्र किया है, जिसमें सिद्धू मूसेवाला और सलमान खान का भी जिक्र हुआ है, उसी को देखते हुए सलमान खान को एक ईमेल आ जाती है उनके मैनेजर के ज़रिए और ये कहा जाता है कि सलमान खान से फेस टू फेस बात करनी है। और ये भी कहा जा रहा है कि सलमान खान ने अगर Lawrence Bishnoi का इंटरव्यू नहीं देखा तो एक बार देख ले, क्योंकि बॉस उनसे बात करना चाहते हैं। बॉस गोल्डी बरार के लिए कहा जा रहा है। और मैं आपको बता दूं, ऑलरेडी Lawrence Bishnoi का इंटरव्यू जो है जेल से होता है। तो कई सारी बातें जो है इस समय सामने आ रही हैं। इन सभी चीज़ों को देखते हुए मुंबई पुलिस ने सलमान खान के घर के बाहर और पहरा लगा दिया हुआ है। सलमान खान जो कि इस समय देश में सबसे बड़े हमारे हिंदी बॉलीवुड के कलाकार हैं, उनके उनको जो लगातार थ्रेट आ रही थी Lawrence Bishnoi और गोल्डी बरार की तरफ से, आज सुबह सुबह ये एक फ्रेश ईमेल आई है, जिस ईमेल के अंदर हिंदी में एक थ्रेट दी है सलमान खान को। सलमान खान के घर के बाहर तो पहरा लगा दिया है, लेकिन अभी सलमान खान की तरफ से या उनके मैनेजर की तरफ से कोई भी ऑफिशियल वर्जन नहीं आया है। सिर्फ उन्होंने ये ईमेल जो है पुलिस को ज़रूर दे दी है, जिसके अंदर सलमान खान को जो है धमकी दी गई है गोल्डी बरार की तरफ से। देखते रहे JK media और आप देख लीजिए पंजाब के हालात आज क्या बन चुके हैं और ओपनली थ्रेट दी जा रही है सलमान खान को। राम राम।